हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of emotions and the fool. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करते हैं और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन देखिए ये दोनों ही कार्ड्स कहीं इमेच्योर एनर्जीज़ की भी बात करते हैं, तो इस चीज़ का आपने बहुत बहुत ख्याल रखना है। आपने किसी भी चीज़ को लेकर इम्पल्सिव नहीं होना, जल्दबाजी नहीं करनी। कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस अगर आप इस वीक ले रहे हैं तो जो भी एक्सपीरियंशियल इंसान आपकी लाइफ में है आप उनसे ज़रूर डिस्कस कर लें, आप उनसे ज़रूर एक बारी बात कर लें। और स्पेसिफिकली फूल के कार्ड को देखें तो ये कार्ड नई बिगनिंग की बात करता है, उसी से ही रिलेटेड ख्वाब देखने की बात करता है, उसी से ही रिलेटेड रिस्क और चांसेस भी लेने की बात करता है। और यहाँ पे भी लियोज मैं आपको यही कहूँगी कि रिस्क हमें लाइफ में लेने पड़ते हैं। जब तक हम कैलकुलेटेड रिस्क नहीं लेते हैं तब तक एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस भी हम अपनी लाइफ में नहीं लेकर आते हैं। लेकिन जब हम बिना सोचे समझे रिस्क लेते हैं तब कहीं हम अपने आप को मुसीबत में भी डालते हैं। और फिर से देखिए इस चीज़ का ख्याल आप ज़रूर रखें, आप केयर फ्री रहें लेकिन केयरलेस ना हो, आप इनोसेंटली चीज़ों को डील करें लेकिन इन द प्रोसेस आप इमेच्योर ना हो। क्योंकि देखिए यहाँ पे पेज ऑफ इमोशंस का भी कार्ड कहीं अटैचमेंट की बात करता है, कहीं चीज़ों को लेकर इमोशनल होने की बात करता है, सेंटिमेंटल होने की बात करता है। और देखिए लियोज, मैंने हमेशा कहा है जब भी भी प्रोफेशनल फ्रंट में हम चीज़ों को लेके इमोशनल होते हैं तभी कहीं हम एक प्रोफेशनल एटीट्यूड खोते हैं और उस टाइम हम नहीं देख पाते हैं, लेकिन आगे जाके इश्यूज और मसले होते हैं। तो इस चीज़ की भी चेकिंग आप इस वीक ज़रूर करें। और अदरवाइज़ देखिए पेज ऑफ इमोशंस का card message, email, phone call के मिलने की बात करता है। और अगर आप भी अगेन किसी मैसेज, फ़ोन कॉल, ईमेल का वेट कर रहे हैं तो इस वीक आपको मिलने के बहुत सारे चांसेस हैं। और कहीं इसी मैसेज, ईमेल, फ़ोन कॉल की वजह से एक हैप्पीनेस, एक जॉय भी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of inspiration and postponement. तो देखिए फोर ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहीं सेलिब्रेशन की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है, ज़्यादा लोगों से सोशलाइज करने की बात करता है, इंटरैक्ट करने की बात करता है, फ़न मज़ा मस्ती की बात करता है, वेकेशन पे जाने की बात करता है, कहीं change of place, change of location, change of residence की भी बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी किसी भी लेवल पे स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। लेकिन देखिए यहाँ पे फोर ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड रिवर्स है, तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले भी इस वीक रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि फोर ऑफ इंस्पिरेशन के नीचे पोस्टपोनमेंट का कार्ड है। तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन, कोई वेकेशन आपकी पोस्टपोन हो रही है, इसीलिए कहीं एक मिसिंग फीलिंग आप महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके आसपास बहुत सारे लोग हैं लेकिन कहीं आप you know उनसे कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आप सेलिब्रेशन या फिर गेट टुगेदर में होते हुए भी टोटली चीज़ों में या फिर you know लोगों के साथ नहीं इन्वॉल्व हो पा रहे हैं, कहीं पूरी तरीके से आप इंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, कहीं पूरी तरीके से आप पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए यहाँ पे डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन नटशेल में एक्सटर्नली चीज़ें ठीक ठाक दिख रही हैं, लेकिन मन ही मन अगेन आप चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, आप पूरी तरीके से पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, आप पूरी तरीके से इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए सोलमेट्स का कार्ड है। तो देखिए ये कार्ड बहुत ही क्लियर आपको गाइडेंस दे रहा है कि जो भी आपके लव्ड वंस हैं, जो भी आपके क्लोज वंस हैं, आप उनके साथ कनेक्ट करें, आप कहीं उनको अहमियत दें, कहीं आप उनको प्रायोरिटाइज अपनी लाइफ में करें। क्योंकि क्या होता है ना, जो चीज़ लियोज़ हमें बड़ी आसानी से मिल जाती है ना, हम उसको फॉर ग्रांटेड लेते हैं। और ऐसे में देखिए हम अपने पेरेंट्स को या फिर कोई ख़ास लव्ड वन होता है जो हमें बहुत अच्छा फील कराते हैं, उन्हीं को ही सबसे ज़्यादा हम अगेन फॉर ग्रांटेड लेते हैं। तो देखिए इस चीज़ का आप ख्याल रखें। और कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि किसी खास इंसान के साथ आपको एक सोलमेट वाला कनेक्ट भी महसूस हो रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए फर्स्ट हाउस का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।